आप देख रहे हैं एटीवी राजस्थान ख़बर ही जीवन है नमस्कार आप सभी का बहुत स्वागत है आज हमारे साथ है Art of Living Foundation की International Facilitator राजलक्षमी रतन जी राजिमा आपका बहुत-बहुत स्वागत हमारे कारे करे में बहुत सारे सवाल हैं आप से लिकिन जो आपने भगवत गीता पे इतना कारे किया है और कारे इस तरीके से की बाहर भी लोगों को भी समझाने में और एक आपने अपने अंद्रूनी भी बहुत कारे करा है तो सबसे पहले तो मैं आप से यह पुछना चाहूंगी क्योंकि ये चीज आज के दिन एक बहुत गहमा गहमी के महल में है क्या भगवत गीता हर धरम से परे है इससी Digital Language हाण जरूर जरूर ओओ जिन्दगी से जूड़े है और जिन्दगी सारे लोग जी रहे मथ़े है या नहीं जिन्दगी तो सबका है तो मथभी मथभ के साथ जी रहे है आव बिना जी जिन्दगी कैसा बिलकुल सक्सेस्फुल, हैपी, बिलकुल आनन्द में और त्रिपती से कैसा एक व्यक्ति जी सकते हैं, मर्द हो या आवरत हो, कैसा पूरा जिन्दगी का पूरा रस अनुभव करके जी सकते हैं, जिजी विशेत शतहम समाहा, हमारा ईशा उपनिशत में कहा है, कि साउ साल जियो और उसके उपर भी जियो, पर पूरा आनन्द लेके, यह नहीं है, चोटा उमर में मरना है, और बड़े उमर तक हम परिशान होके जीना, नहीं, खुशी खुशी जी सकते हैं, ऐसा ही एक तरीक है, बागवत गीता में. आप यह भी कहते हैं कि बाइबल में और बागवत गीता में कुछ एक basic similarities हैं. हो बहुत है, में sermon on the mount एक chapter है, बाइबल में, जो मैं लेती हूँ, जब मैं चैकाती हूँ, उसमें ही बहुत मेरे को similarities दिख रहा है जो जीजस ने सिर्फ उसका अपना बारा सिश्य लोग को ही कहा है ये सर्मन इसको beatitudes भी कहते हैं Christians लोग ने तो उधर भी ये जूटने कहना किसी को चोटने पहुंचना सब शब्दों से दोका नहीं देना do not commit adultery जो लोग कहते हैं दस commandments वही उसको कितना विस्तार से उसमें बताया है वही सेम कृष्णा ने अपना हमारा गीता में भी वही दोर आया है कि जो दूसरों से हम अपेक्षा रखते हैं वही गुद करना है मुझे कही बार ऐसा लगता है कि आज के दिन जब हम लोग विश्व को देखते हैं केवल भारत को नहीं तो एक एक युद छिड़ा हुआ है धर्मों में कि कौन सा धर्म उचका है तो मेरे को ये तो नहीं पता नहीं जी कि धर्म की लड़ाई कौन जीत रहा है लेकिन एक चीज समझ में आगी है राजी मा की इंसानियत हर रही है तो इसका कोर क्या है जी क्या हम लोग मतलब जो धर्म का जो अपनी एक अंतर आत्मा से जुड़ाव होना ची उसे अलग हो चुके हैं हो कॉंसेप्ट में आ गया कॉंसेप्ट क्या बोलते हैं ती जैसे समझ लो कि दो मिनिट में ले सकती हूं इसके लिए तो रवस्तार बता है ती समझ लो आपको ये चीनी क्या है आपको पता नहीं आपने देखा नहीं चेस्ट भी नहीं किया देखा कुछ सुना भी नहीं तो म मैं बोलती हूँ मैंने पिछले हफ़ते कहीं गए डिली और उदर लोग में जे एक सब एक पदार्थ दिया उसको चीनी कहा तो तुम पूछोगे ओ क्या है तो मैं बोलूँगे अच्छा मन में तुमको चीनी एक सफेद चीज है पहले मैं तुमको इंटर्ड्यूस कर रही हू आपको कि ये सफेद चीज है तो आपका मन में पहला सफेद चीज बताओ क्या आता है दूद तो आप दूद कहोगे ये जो कैमरा मैन बोलेंगे नमक तो अपना अपना मन में क्या उत्पन हो रहा है पतार्थ सफेद पतार्थ आप बताओगे तो मैं बोलूँगे नहीं नह यह नहीं है यह नहीं इह नहीं बोलते बोलते थग हो जाओंगे मैं आपको पूरा documentary दिंगा सकती हूँ चीनी क्या है चीनी कहां से उत्पन होता है बूक्स भी दे सकती हूँ पैंपलेट्स दे सकती हूँ पर आपको चीनी समझ आएगा नहीं मेरे को पिर चीनी का सुधर्शन हो जाएगा असली दर्शन ऑफ चीनी हो जाएगा उसके बाद ये दूद कहीं confusion, concept नहीं रहेगा, पता चलेगा खुद का, experience से पता चलेगा, तो धरम, religion, concept of God में चर्चा होगा, concept इकल के आनुभव होता है, पिर चर्चे का जगे ही नहीं, उसके बाद तुम आपके मेरे साथ आप चर्चा नहीं करोगे, नहीं, वो ऐसा ही है, इसा ही है, आप नहीं ब रही हूँ, वो ही चीनी आपको भी समझाएगा, बिल्कुल सही बात है, आज आपने एक बहुत अच्छे तरीके से समझाया, और इसी से मेरा अगला प्रशन जुड़ा हुआ है, राजिमा की, गुरू की क्या महत्वता है हमारी जिंदगी में, और क्यूं होता है कि अक्सर लोग ऐसी कौन सी कमी होती है बाहर के इंवार्मेंट में या उनके अंदर, कि वो एक ऐसे गुरू को चुनते हैं, जो उनको सही रहा नहीं दिखा पाता है, और क्या वो गुरू है, गुरू की महत्वता, लेकिन एक छोट इसे ब्रेक के बाद, हम ब्रेक के बाद अभी वा किता है, राजी मा की गुरू चुन भी लिया, वो पता चला जी, गुरू ही जेल में चला गया, तो हमारी कमी है, हाँ जी, हम गुरू के, देखो, हमारा संसकार में क्या है, एक जोग्रफी पढ़ने के लिए भी एक गुरू चाहिए, स्विम्मिंग सीखने के लिए, के लिए जाके उससे आत्मियता का अपेक्षा नहीं रख सकते हैं, तो गुरू, गुरू, गुरू है, डॉक्टर, डॉक्टर, डॉक्टर है, कोई डेंटिस्ट है, कोई, डेंटिस्ट के पास जाके हम आंके के बारे में कैसा पूछ सकते हैं, पिर उसमें कमी कैसा बहुल सक है आपका ख्या अपेक्शा है किस लिए जा रहे है लोग एक सि हम therefore if they know it is for health को ठीक करने के लिए ahm बच्चों को बचाने के लिए पैसा कमाने के लिए और पैसा कमाने के लिए तैंट डटीजू सल ड़ेंट बर जो लोग ऑथ्म Yता सिर्फ और आत्मियता के लिए जाते हैं ऐसा ही गुरू उसको मिलता है तुमारा मांग की जैसा अपन जैसा मांगता है वैसा होती है वैसा मिलता है तो क्या मांगते हो वो पहले वो तो क्लारिटी लाएं हम लाएं फिर उसकी हिसाब से गुरू मिलेगा जो आपने कहा कि भी बच्चों के सीजन खतम हुआ है आप माताओं की हालत देख लिए बताओं की मतलब इतना स्ट्रेस है हमारी लाइफ में बच्चों को लेके तो माम यह जो एक पेरेंट चाइज डिशन्शिप है जो सबसे खूबसूरत सबसे हेल्दी होनी चाहिए इसको हम लोग एक हमने इसको इक पैसे के लिए और मैं तुम पडोसी से ज्यादा बड़ा बंगला बनाना है दो गाड़ियां बढ़तर बनाना है एक सबसेशन इसको मैं मैं हमेशा यह कहती हूं कि मैं जंदा की अवाद हूं और हमारी भी मेरे को ना चिक-चिक के लोग यह कह रहे हैं कि राजीमा ने तो बोल दिया स्प्रिच्वालिटी बच्चे की प्रूग्रेस करना यह होना चाहिए तो बोले भाया यहां दाल रोटी से फुरसत नहीं है और बच्चा क्माएगा नी तो खाएगा क्या इतनी है कि जरूरत के लिए बच्चा बहुत कर लेता है यह हमारी एक्सपेक्टेशन कभी पूरी नहीं हो सकते हैं बिल्कुल सही है कह रही है मैं इसमें एक और एक त्रिकों मैं जोड देते हूं अभी तक तो पेरेंट चैल्ड था और अब मैं जी ले आती हूं टीचर्स ठीक है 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 अगरें मैं यह मानती हूं कि यह चो तीन है ठीचर को इकठा ले रही हूं पैरेंट और चाइल को ले ले और नो यह आप खुदे कादिहा का रहे चुकी हैं तो इनमें भी मतलब लोगर हैट शें मतलब बच्चा उसे पूछो तो वह बड़ी एक लोग रहता है कि तो मेरे को लगता है सारे टासल में ना, इस तुम्हार इस चैनल वान पॉइंट एजेंडा, क्योंकि इतनी बुद्धी मता से मैं आपको बोलूंगी कि एच चीज आप हमें बताईए, कि क्या एक बेसिक हम लोग प्रिंसिबल लेके चलें, जिससे कि यह वाला stress factor हमारा डाउन यह जब मैं टीचर थे दिल्ली में, मैंने टीचर पैरेंट टीचर इंटरव्यू में ज्यादा टाइम लेते थे पैरेंट से बात करने का, और बोलते थे देखो हम भी दुश्मन नहीं हैं, आप यह दुश्मन हम दोनों का एक ही मकसद है कि यह बच्चा को अच्छा successful बना, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, आपका अजंडा बता दो, मेरा अजंडा बता दूगी, और इस दोनों कहां मिल रहा है, नहीं नहीं मिल पाथ दूंडेंगे, क्योंकि हमारा दोनों का ख्याल है कि यह बच्चा अच्छा बना है, छोटे से ब्रेक के बाद हम अभी वाप हैं, उनका आशिरवाद के बिना हम जिन्दगी में कुछ नहीं बन सकते हैं, लेकिन अकसर हम लोग देखते हैं कि बहुत सारे कारणों से वो लोग खुद खुश नहीं रह पाते हैं, हमारा फर्ज हमको अच्छी तरह पता है, वो मैं आज आपको बताना जरूरी नहीं समझ दादी नानी बन गए हुँ, और क्या मैंने सीखा कि बचों, हम हमारा बचों को पाला पोसा बड़ा किया, एजुकेशन दिया, शादी करवा दिया, सब कर दिया, हमारा करतव ये पूरा पुरनता कर्षिय किया, अभी उसका बच्छे वो फाल रहे हैं, वो पला रहे हैं, उ उस पे हम क्यों टांगड़ा नाया यह नातियां-पोतियां का जुल्री हम क्यों करीदना? हम करीदे वह पृषया हमारा बच्छों को तो यह stress हमारा मन में नहीं रखनीं का उसका admission कहां हो रहे है- क्यों नहीं हो रहे है यह सब चिंता हम नहीं करना है क्या नहीं पढ़ रहा है क्या नहीं पढ़ रहा है सही बात है मैं बार बार बोलती हूं मेरे बच्चों को भी मेरे बेटी और बेटी और बेटा को कि grandparents हाँ नानी दादी सब बिगाडने के लिए है बहुत खुब सुर्ण तुम कर लो हां सही बात है हमने जब parent दे discipline किया मेरे मम्मी डाड़ी बिगाड दिया तुमको तो ये दोनों चाहिए बचकें को फरवरिश में एक स्ट्रिक्ट discipline parents से चाहिए teacher से चाहिए और दादी नानी they are to बिगाडना और अपने मेरे बच्चे मेरे साथ है support mentally support करते हैं कि मेरा काम मैं क्या कर रही हूं वो मेरे लिए अच्छा है family के लिए अच्छा है दुनिया के लिए अच्छा है इससे जुड़ा हुआ मेरा अगला प्रशन इस्रेल के experience कैसा रहा beautiful very beautiful उदर इस्रेल का लोग बहुत इंडिया से जुड़ा हैं अब बच्चे उदर बारह क्लास कतम करके girl और boy दोनों military school में शामिल होना है उदर का कंपलसरी है वो दो साल तीन साल के हिसाब से करते हैं उसके बाद सीधा इंडिया पहुँचते हैं क्यों इदर का सनातन धर्मा का सीखने के लिए तरस के आते हैं इदर फिर वो सब बहुत सीखके आते हैं even हमारा music classical music भी इदर बेनारस में दो साल तीन तननना वर पूर से थाना और कि टानपूरा डाल की वस राग गाते हैं, मैंने बहुत लिए कर वह भूट धर्मिक लेकिन वह पर इतना एक जो वेकास फिकॉस अगें प्रूने जो पूचन इन कॉंसेपन। हुआ तीन रिलेजिंट जुडेइजम, इजलाम, एंड कृष्टियानिटी तीनों कमस फ्रम दे सेम पर्संट पर ये जैसा बच्चे आज कल का बच्चे ना प्रॉपटी के लिए फाइटिंग होता है तो सुपीरियर्टी मैं ही बहतर हूँ, मेरे गूरू बहतर, मेरा गॉर् तो जितना आपने विदिन देखें, इस चीज़ को सौट आउट करें, उतना यू can find the peace. मैं music से जुड़ा हुआ, जो आपने भी बात कही, art of living क्यूंकि मैंने बहुत सारे sessions attend करें हैं, online भी मैं देखती रहती हूँ, music is very closely connected to all art of living. आप खुद करनाटिक classical music आपने सीखा हुआ है, what is the connect between music and spirituality, not religion, spirituality. आप ब्रिम्मम है, नाद ही ब्रिम्मम है, यह मैंने नहीं कह रही हूँ, यह हमारा रिशियों ने कहा है बहुत सालते, और जब कोई भी एक स्वर पकड़ के, सिर्फ तानपूरा डाल के, सिर्फ सरगम या पंचमम तो लेके बैटें, enlightenment हो सकता है. बहुत ही अच्छे शब्दों के साथ, राजीमा, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद आप हमारे कालिक्रब में है. नाव धन्यवाद. आप देख रहे है, ETV राजस्तार, ख़बर ही जीवन है.